सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Rg new apps YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपने laptop और Computer से जो है कि WhatsApp पर फ़ोटो भेजना चाहते हो तो कैसे भेज सकते हो, ये आज के इस video में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है web dot WhatsApp dot com, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये आप देखते हो यहाँ पर आ चुका है लिख के web dot WhatsApp dot com, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद अब जैसे इतना आप सर्च करोगे उसके बाद यहाँ पर जो WhatsApp की वेबसाइट है वो अभी यहाँ पर ओपन हो जाएगी आप लोगों के सामने। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ओपन हो रही है। और अब आपको करना क्या है, इसके बाद इसको आपको यहाँ पर ओपन करने के लिए छोड़ देना है जब तक ये ओपन हो रहा है। अब आपको अपना फ़ोन लेना है और अपना फ़ोन लेने के बाद आप WhatsApp ओपन करो। WhatsApp ओपन करने के बाद वहाँ पर आप देखोगे तीन डॉट आपको देखने के लिए मिलेंगे कुछ इस तरीके से। फिर आपको यहाँ पे सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है अपने फ़ोन में, और तीन डॉट के ऊपर क्लिक करके सेटिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो लिंक डिवाइस का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे तीन डॉट के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद हो सकता है कि आपको पहले यहाँ पर जो है कि देखने के लिए मिल जाए लिंक डिवाइस। तो अब आपको लिंक डिवाइस के ऊपर क्लिक करके आपको ये जो क्यू आर कोड दिख रहा है इसको स्कैन कर लेना है, ठीक है। तो चलिए अभी मैं अपने फ़ोन में जो है कि ये क्यू आर कोड स्कैन कर लेता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। जैसे आप स्कैन करोगे उसके बाद यहाँ पर जो क्यू आर कोड है यहाँ पर लोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये स्कैन हो जाएगा, आप जैसे अपने फ़ोन से स्कैन कर लेते हो उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ी देर थोड़ी देर वेट करना होगा और फिर यहाँ पर हमारा जो WhatsApp है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी चलिए यहाँ पर थोड़ा मैं वेट कर लेता हूँ जब तक ये ओपन हो रहा है। फिर अभी आप देख सकते हो ये हमारा WhatsApp ओपन हो चुका है कुछ इस तरीके से। अब आप WhatsApp पे जिसको भी फ़ोटो भेजना चाहते हो आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं उमेश कुमार को मान लीजिए कोई अगर फ़ोटो भेजना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा इमोजी के बगल वाला, इसके ऊपर क्लिक करना और फिर यहाँ पर आपको ये कि ऑप्शन मिल जाता है फ़ोटोज़ और वीडियो वाला, यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो उसके बाद फिर आपके फ़ोन में जो सॉरी आपके laptop के अंदर जो भी फ़ोटोज़ वीडियोज़ पड़े होंगे वो सब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ पर नहीं दिखते, आपका जो फ़ोटो भेजना वो आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है अगर, तो आपको यहाँ पर इस एरो के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपको यहाँ पे Computer के ऊपर क्लिक करना है। अगर किसी डिस्क के अंदर, अगर आपका यहाँ पर लाइब्रेरी में है तो लाइब्रेरी के अंदर जा करके वहाँ से ले सकते हो। तो अभी जैसे मैंने Computer के ऊपर क्लिक किया और यहाँ से माई डाटा वाला जो मेरा डिस्क है इसके अंदर आ जाता हूँ मैं और ओपन कर लेता हूँ इसको। ओपन करने के बाद यहाँ से मान लीजिए ये वाला फ़ोटो मान लीजिए अगर मुझे भेजना है तो यहाँ पर इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा, पहले लेफ्ट क्लिक फिर राइट क्लिक और उसके बाद यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे लेफ्ट क्लिक करके। और उसके बाद यहाँ पर अभी आप देख सकते हो ये WhatsApp के अंदर आ चुका है कुछ इस तरीके से, जैसे कि अभी आपको दिख रहा होगा यहाँ पर लोडिंग चालू हो चुकी है। और फिर ये कुछ इस तरीके से आ गया, आपका फ़ोटो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। और इसमें अगर आप कोई मैसेज लिखना है मैसेज लिख सकते हो, अगर इसको कुछ एडिट वगैरह करना, मार्किंग वगैरह करना है इस फोटो में तो आप कर सकते हो, इमोजी वगैरह ऐड करना तो वो भी कर सकते हो।
तो अभी चलिए मुझे कुछ नहीं करना, अभी यहाँ से आपको सेंड कर देना है। यहाँ पर आपको सेंड बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो ये फ़ोटो आपका WhatsApp पर चला जाएगा कुछ इस तरीके से। अभी आप देखते हो ये तो आया हुआ था, बट यहाँ पर अभी हमारा एक फ़ोटो देखने के लिए मिलेगा जो यहाँ से इस तरफ से जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो ये जाना स्टार्ट हो चुका है, यहाँ से ये वाला आया था हमारा फ़ोटो और इस तरफ से ये भेजा जा रहा है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना, और अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हो तो comment करके पूछ सकते हो।